Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो आज की वीडियो हमारी आर्मपिट की वैक्सिंग से रिलेटेड होने वाली है। तो सबसे पहले मैंने ये पॉन्ड्स का पाउडर लगाया है ताकि इनके स्किन में जो मॉइस्चर और जो स्वेटिंग हुई हो वो अच्छे से सूख जाए। Then उसके बाद हम हनी का एलोवेरा वैक्स लगाएंगे। तो इनकी जो ग्रोथ है वो बहुत अलग अलग डायरेक्शन में है। तो जहाँ तक ऊपर की ग्रोथ है वहाँ तक मैंने वैक्स की एप्लीकेशन कर ली है। Then उसके बाद मैंने स्ट्रिप को अच्छे से चिपका के और नीचे की साइड में ज़ोर से पुल कर दिया है। तो देखिए सारे हेयर्स निकल चुके हैं और इनके हेयर्स बहुत ज़्यादा कड़क थे। तो अभी यहाँ पे जो थोड़े से बाल है ये अलग डायरेक्शन में है, जिस डायरेक्शन में है देखिए मैंने उसी डायरेक्शन में लगा लिया है वैक्स को। Then उसके बाद स्ट्रिप को अच्छे से चिपका के और उसके बाद में स्किन को नीचे ज़ोर से स्ट्रेच करना है और उसके बाद ही स्ट्रिप को अच्छे से खींचना है ऊपर की साइड। तो देखिए अब बचे हुए पार्ट में मैंने वैक्स की एप्लीकेशन कर ली है। मैंने इनका थोड़े थोड़े पार्ट्स में किया है ताकि इनको पेन ना हो, क्योंकि इनके हेयर्स बहुत ज़्यादा थिक है और थिक हेयर्स में कभी-कभी ब्लड आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसीलिए मैंने इनके थोड़े थोड़े पार्ट्स में वैक्सिंग की है। तो जो ये बीच के हेयर्स जो थे वो ऊपर की साइड में थे, उनकी डायरेक्शन ऊपर की साइड थी, तो फिर मैंने वापस से ऊपर की साइड लगा लिया वैक्स। तो वैसे मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल है armpit waxing की और आर्मपिट शेविंग की, तो प्लीज़ उससे भी ज़रूर चेकआउट करना। मैंने उसका एक प्लेलिस्ट बना रखा है, तो आप लोग को मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप लोग वहाँ से चेकआउट कर लेना। तो देखिए सब होने के बाद में मैंने एक स्पंज की हेल्प से अच्छे से वाइप अप कर लिया है। Then उसके बाद स्ट्रीजेंट लोशन लगा दूँगी मैं, ताकि इनके स्किन में जो इन्फेक्शन होने वाला रहे वो ना हो और फोड़ी ना निकले। तो वही प्रोसेस मैंने वापस से सेकेंड अंडरआर्म्स में किया है। तो देखिए अच्छे से मैंने पाउडर को पूरा फैला दिया है पूरे स्किन में। और याद रहे कि आपको ज़्यादा क्वांटिटी में पाउडर की भी एप्लीकेशन नहीं करनी है, नहीं तो इससे वैक्स जो है वो अच्छे से चिपकता नहीं है। वो पाउडर की एक लेयर बन जाती है स्किन पे, तो वो पाउडर पे ही चिपकेगा और उसके बाद में पाउडर के साथ वो वैक्स जो है वो निकल जाएगा। तो आप लोगों को ज़्यादा पाउडर की एप्लीकेशन नहीं करनी है। तो देखिए अब अच्छे से मैंने वैक्सिंग की एप्लीकेशन ऊपर के डायरेक्शन में कर ली है। और इनकी स्किन जो थी बहुत ज़्यादा मॉइस्चर छोड़ रही थी, तो इसीलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी वैक्सिंग करने में, तो भी मैंने एक एडजस्ट करके कर लिया है इनका वैक्स जो।
तो देखिए अभी यहाँ पे बहुत अलग अलग डायरेक्शन में इनकी हेयर ग्रोथ थी, बहुत ज़्यादा, चार से भी ज़्यादा अलग अलग डायरेक्शन में थी इनकी ग्रोथ। तो मैंने एकदम केयरफुली इनकी ग्रोथ को देख देख के ही वैक्स की एप्लीकेशन की है, ताकि ऐसा ना हो कि मुझे दो दो तीन तीन बार वैक्स की एप्लीकेशन करके और रिमूव करना पड़े हेयर्स को। तो इसीलिए मैंने बहुत केयरफुली ग्रोथ देख देख के ही की थी। तो देखिए अभी यहाँ पे दो डायरेक्शन में थी हेयर ग्रोथ और दोनों आपस में मिल गई थी। तो मैंने हेयर ग्रोथ को देखते हुए नई एप्लीकेशन किया है, मैंने एक ही साइड एप्लीकेशन की है, देन उसके बाद मैं दूसरे ऊपर की साइड में एप्लीकेशन करूँगी। तो देखिए सारे हेयर्स निकल चुके हैं, कुछ हेयर्स रह गए हैं, अब उसको भी हम रिमूव करेंगे। तो देखिए यहाँ की ग्रोथ जो थी अलग डायरेक्शन में थी, इसीलिए यहाँ के हेयर्स नहीं निकले। तो अब इसे अच्छे से चिपका के और स्किन को स्ट्रेच करके ही हमें वैक्सिंग स्ट्रिप को खींचनी है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।